पिछले मुकाबले में मिली हार के बाद Rahul ने LSG की Playing 11 में किए बड़े बदलाव। भारतीय दिग्गज बल्लेबाज की हुई छुट्टी, MayankYadav की कमी पूरा करेगा वेस्टइंडीज का ये तूफानी गेंदबाज। जी हां, बात करें अगर हम LSG वर्सेस KKR मुकाबले की तो लखनऊ सुपर जायंट्स इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ हार के बाद वापसी करने की सोच रहा होगा और वहां पर जो पिछले मुकाबले में कमियां थीं, खामियां थीं इनके Playing 11 में, उसको भी दूर करने का Rahul ने मन बना लिया है, ठान लिया है। कुछ खिलाड़ियों की छुट्टी होना तय हो गया है। वहीं जो पिछले मुकाबले में MayankYadav की कमी थी उसको भी भरने की, उसको भी पूरा करने की कोशिश Rahul करने वाले हैं। इस रिपोर्ट में हम इसी बात पर गौर फरमाने वाले हैं, समझने और परखने की कोशिश करने वाले हैं आखिरकार MayankYadav की LSG के Playing 11 में कौन कमी पूरा कर सकता है, वो इंपैक्ट जो MayankYadav दो मुकाबलों में LSG के लिए लेकर आए हैं, वो इंपैक्ट KKR खिलाफ कौन सा गेंदबाज लाने वाला है, वहीं किस दिग्गज बल्लेबाज की छुट्टी करके किसको Playing 11 में KL Rahul खिलाने वाले हैं और उसकी छुट्टी क्यों होने वाली है। इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। KL Rahul की Playing 11 पर नजर डालेंगे LSG की और ये देखने और ये सोचने और समझने की कोशिश करने वाले हैं क्या इस Playing 11 में दमखम है, काबिलियत है कि वो KKR को ईडन गार्डन में मात दे सकता है या नहीं दे सकता है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी व्यूअर से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, हाँ फेसबुक पेज पे अगर आप वीडियो देख रहे हो तो फेसबुक पेज को भी फॉलो कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट डाल दीजिएगा कि LSG वर्सेस KKR के बीच होने वाले इस मुकाबले में विजेता कौन होने वाला है। सबसे पहले ये आपके स्क्रीन पर है लखनऊ सुपर जायंट्स का स्क्वाड ब्रेकअप और इसी ब्रेकअप के जरिए हम आपको समझाने का प्रयास करेंगे कि MayankYadav की कौन खिलाड़ी कमी पूरी कर सकता है और कौन-कौन से बदलाव लखनऊ सुपर जायंट्स टीम में होने चाहिए जिस कारण से उनकी मजबूत, सशक्त और सुदृढ़ Playing 11 KKR खिलाफ खेल सके। सबसे पहले हम MayankYadav की चर्चा कर लेते हैं। तो भैया ये चोटिल चल रहे हैं, पिछले के पिछले मुकाबले में एक ओवर करके ये इंजर्ड हो गए थे, चोट उनको लगी थी। और अगर बात करें जस्टिन लैंगर की तो उन्होंने साफ तौर पे कमिट किया है कि अभी कुछ मुकाबले MayankYadav नहीं खेलेंगे, खिंचाव है और उनको भरपूर रिकवरी करने का मौका दिया जा रहा है। जल्दबाजी बिल्कुल भी MayankYadav के साथ नहीं होने वाली, यानी कि KKR खिलाफ होने वाले कह सकते हैं महत्वपूर्ण मुकाबले में MayankYadav नहीं खेलने वाले हैं। उनकी कमी भरपूर खलेगी, लेकिन उनकी कमी को पूरा करने की यहां पर प्रयास किया जाएगा। नवीन उल हक को बाहर करके यहां पर समार जोसेफ, अगर आपको याद होगा कि वेस्टइंडीज का ये जो घातक तेज गेंदबाज है उसको मार्क वुड के रिप्लेसमेंट के तौर पे जोड़ा गया है टीम में, और समार जोसेफ ने वेस्टइंडीज की तरफ से ऑस्ट्रेलियाई सरजमी पर गाबा में कहर बरपाया था। वेस्टइंडीज के दिग्गज दिग्गज बल्लेबाज, चाहे वो स्टीव स्मिथ हो, चाहे वार्नर हो, चाहे उस्मान ख्वाजा हो, चाहे लबुशेन हो, चाहे हेड हो, चाहे मिचेल मार्श हो, सब परास्त हो गए थे इनके आगे, इनकी गति के आगे।
ये होनहार युवा तेज गेंदबाज डेढ़ सौ प्लस, जैसा कि मयंक स्पीड से फेंकते हैं उस तरीके से फेंकते हैं, इंपैक्ट गेंदबाज हैं, विकेट टेकिंग गेंदबाज हैं और जो मयंक ने दो मैचों में कारनामा किया था वैसा कारनामा समार जोसेफ कर सकते हैं। यानी कि जो विविधता नहीं नजर आई रही है LSG के पेस अटैक में, क्योंकि अगर हम यश ठाकुर की बात करें या नवीन की बात करें या फिर उनके <clears throat> यश ठाकुर हो गए, नवीन हो गए, मोहसिन खान की बात करें, ये जितने भी गेंदबाज हैं उनके पास वो मीडियम तेज गेंदबाज हैं। और जब एक बेहतरीन पेसर ने गेंदबाजी की थी, नाम था उनका MayankYadav, तो इंपैक्ट देखने को मिला था। तो वैसा ही इंपैक्ट चाहती है लखनऊ सुपर जायंट्स, वो इंपैक्ट समार जोसेफ देने वाले हैं और ये खेलने वाले हैं KKR के खिलाफ, लगभग इनका चयन होने वाला है। अंत समय में कुछ 19-20 हो जाए अलग बात है। तो समार जोसेफ की Playing 11 में वापसी हो सकती है, डेब्यू कराया जा सकता है। वहीं बात करें देवदत्त पडिक्कल की, ये ऐसे दूसरे बल्लेबाज हैं जिनकी छुट्टी हो सकती है। अभी तक दहाई का आंकड़ा ipl 2024 में पार नहीं किया हुआ देवदत्त पडिक्कल ने। बहुत बुरी स्थिति चल रही है इनकी, बहुत भयावह तरीके से संघर्ष करते हुए दिख रहे हैं। वहीं अगर बात करें दूसरे भारतीय बल्लेबाज की, deepakhuda, जिन्होंने पिछले मुकाबले में इंपैक्ट प्लेयर सब्स्टिट्यूट के रूप में दिल्ली के खिलाफ खेला था, उनका भी बल्ला शांत है, उनको भी लगभग साइडलाइन ही करके चल रही लखनऊ सुपर जायंट्स, उनको Playing 11 में जल्द से जल्द नहीं शामिल करते हैं। हाँ, इंपैक्ट प्लेयर सब्स्टिट्यूट के रूप में जरूरत पड़ जाती है तो उनको खिला लिया जाता है। तो हुड्डा पहले से साइडलाइन है, देवदत्त पडिक्कल का फॉर्म कॉज ऑफ कंसर्न है, उनको साइडलाइन किया जा रहा है। तो ये बदलाव होने वाले हैं लखनऊ सुपर जायंट्स के Playing 11 में। अब आइए Playing 11 पर नजर डाल लेते हैं, चर्चा कर लेते हैं कि कौन-कौन से खिलाड़ी खेलने वाले हैं और क्या-क्या tactical changes Lucknow Super Giants कर सकती है। तो सबसे पहले हम अगर हम इनके ओपनिंग कॉम्बिनेशन की बात करें तो वहां पे कोई छेड़छाड़ नहीं होगा। QuintondeKock किसके साथ खेलेंगे? कमाल लाजवाब Rahul के साथ। हाँ, Rahul का वो strike rate cause of concern है, लेकिन पिछले मुकाबले में सुधार करके Rahul ने दिखाया था कि भैया तेज गति से खेल सकते हैं। फिर नंबर तीन की बात करें तो यहां पर देवदत्त पडिक्कल की छुट्टी अब इनको कर देना चाहिए, प्रेरक मानकड को इनको खिलाना चाहिए। पिछले कुछ मुकाबलों में संस्करण की बात करें, पिछले संस्करण में कुछ मुकाबलों में प्रेरक मानकड को मौका मिला था, इंप्रेस किया था मानकड ने अपने बल्लेबाजी से। अब इनको मौका दिया जाना चाहिए और इनकी बल्लेबाजी यहां पर कराई जा सकती है, आ सकती है, इंप्रेस कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें नंबर चार खिलाड़ी की तो वो निकोलस पूरन हो सकते हैं according to the batting situation, लेकिन मार्कस स्टोइनिस के आने के ज्यादा चांसेज हैं नंबर चार पे। नंबर पांच पे पूरन, पूरन के ऊपर काफी निर्भरता समझ में आ रही है। चाहे हम Rahul की बात करें या डिकॉक की बात करें या स्टोइनिस की बात कर लें, ये खिलाड़ी चल रहे हैं, ये खिलाड़ी कभी कदार अपना प्रदर्शन दे दे रहे हैं, लेकिन जो इंपैक्ट निकोलस पूरन ला पा रहे हैं ना वो इंपैक्ट Rahul ला पा रहे हैं, ना वो स्टोइनिस के बल्लेबाजी में दिख पा रहा है, ना ही वो डिकॉक के बल्लेबाजी में दिख पा रहा है।
डिकॉक भी चल रहे हैं, लंबा खेल रहे हैं, तो स्ट्राइक रेट इशू उनका भी आ रहा है। लेकिन जो कायाकल्प अभी तक लखनऊ सुपर जायंट्स का किया है वो सिर्फ और सिर्फ निकोलस पूरन की पारी ने किया। पिछले मुकाबले में निकोलस पूरन रन नहीं बना पाए, देखिए आप तुरंत पूरी पूरी बल्लेबाजी ढह गई थी लखनऊ सुपर जायंट्स की। तो बहुत कुछ निकोलस पूरन के ऊपर निर्भर करने वाला है। वहीं अगर बात करें आ, नंबर चार पे, नंबर चार पे स्टोइनिस, नंबर पांच पे पूरन, नंबर छह पे आयुष बदोनी। पिछले मुकाबले में बहुत इंप्रेस किया था, बहुत बेहतरीन बल्लेबाजी की थी, जिस वजह से अब इनका खेलना तय माना जा रहा है। तो नंबर छह तक ये बल्लेबाजी होने वाली है। वहीं अगर हम सात की बात करें तो ऑलराउंडर कुणाल पांड्या, ये आपके पास सात बल्लेबाज हो गए जो कि बल्लेबाजी करेंगे लखनऊ सुपर जायंट्स की तरफ से। वहीं अगर हम गेंदबाजों की सूची में आए तो ravibishnoi जो कुछ बल्लेबाजी कर सकते हैं, आठवें नंबर पे बल्लेबाजी करेंगे। हाँ, जो एक खिलाड़ी खेल सकता है, डेब्यू करने के बहुत सारे चांसेज हैं, वो है समार जोसेफ। MayankYadav की जो कमी है उसकी उसको पूरी कर सकते हैं। जो ये विविधता नजर नहीं आ रही है इनके पेस अटैक में, वो विविधता समार जोसेफ को खिलाने के बाद आ सकती है। 150 प्लस ये रेगुलर क्लिक कर सकते हैं। उसके अलावा यश ठाकुर बात करें तो आठ पे ये, नौ पे ये, यश ठाकुर दस पे, ग्यारह पे आपके लिए खेलते हुए दिखेंगे अरशद खान और बारहवां इंपैक्ट प्लेयर सब्स्टिट्यूट के रूप में एम सिद्धार्थ होने वाले हैं। तो ये पूरी की पूरी प्लेइंग बारह है किसकी, लखनऊ सुपर जायंट्स की। एक नजर हम बल्लेबाजी क्रम में इस प्लेइंग बारह पे नजर डाल लेते हैं, वो कुछ इस प्रकार होगी। क्विंटन डिकॉक Rahul ओपन करेंगे, प्रेरक मानकर तीन पे, स्टोइनिस चार पे, निकोलस पूरन पांच पे, छह पे कुणाल पांड्या, छह सात पे ayushbadoni, ayushbadoni ऊपर आएंगे कुणाल पांड्या से। आठवां ravibishnoi, नौवां अरशद खान, दसवां समार जोसेफ, ग्यारह यश ठाकुर, बारह एम सिद्धार्थ। तो ये पूरी पूरी प्लेइंग बारह है। क्विंटन डिकॉक से कौन सब्स्टिट्यूट हो जाएगा, एम सिद्धार्थ जरूरत पड़ने पे। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि लखनऊ सुपर जायंट्स की ये प्लेइंग बारह कितनी मजबूत दिख रही है, क्या ये KKR को KKR के सरजमी पर मात देने का दमखम रखती है, मादा रखती है या नहीं रखती है। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।